इस बार बिग बॉस ओटीट 3 के सीजन को अभिनेता अनिल कपूर ने होस्ट किया था। इस शो में नए कंटेस्टेंट्स और एक नया अंदाज देखने को मिला। वाद विवाद, राजनीती और मनोरंजन के बीच एक-एक कर कंटेस्टेंट्स बाहर होते गए। और लेकिन सना मकबूल ने अपने शानदार खेल के दम पर बिग बॉस के घर में अपनी जगह बनाए रखी। अब जीत के बाद उन्हें सोशल मीडिया पर भरभर कर बधाईयां मिल रही है। बधाईयों के साथ साथ लोगों के मन में ये भी है कि आखिर सना मकबूल है कौन। तो आईए जानते हैं सना के बारे में सना मकबूल एक लोकत्रिय टीवी अभिनेतरी और मॉडल हैं जो मुंबई महाराष्ट्र की रहने वाली हैं। एक तीस साल की सना मकबूल ने कम उम्र से ही अपने पैरों पर खड़े होने की कोशिश शुरू कर दी थी। पंदरा साल की उम्र में ही उन्होंने मॉडलिंग और एंटर्टेन्मेंट की दुनिया से नाता जोड लिया था। वो टीवी इंडस्ट्री के साथ साथ तेलुगू और तमिल फिल्मों में भी काम कर चुकी है। सना ने मुंबई में ही अपनी स्कूलिंग और कॉलेज की पढ़ाई की है। वो मुंबई के आरडी नैशनल कॉलेज से ग्रेजुएट है। 2012 में सना ने मिस इंडिया प्रतियोगिता में भाग लिया और फेमिना मिस ब्यूटिफुल स्माइल का खिताब जीता। 2014 में उन्होंने तेलुगू फिल्म डिकुलू चुडाकु रामया से डेब्यू किया। और 2017 में A.R. मुरुगा दौस द्वारा निर्मित तमिल फिल्म रंगून से तमिल सिनेमा में कदम रखा। 2017 में ही सना ने आदत से मजबूर से टीवी पर वापसी की। 2019 में विश में विशाल विशिष्ट के साथ काम करने के बाद सना को लोग प्रियता मिली। उन्होंने फियर फैक्टर, खतरों के खिलाडी, ग्यार, 2021 में भी भाग लिया और सेमी फाइनलिस्ट रही। सना को म्यूजिक वीडियोज जैसे शैरीमान का दिलवाले, काका का गुस्ताखी, बीप्राक का रुहेदारियां और जैजी बी अव मिलिंद गाबा का जोडी के लिए भी जाना जाता है। संगीत में योगदान के लिए उन्हें 2023 में दादा साहिब फाल के आइकॉन अवर्ड फिल्म्स इंटरनेशनल दुबई में शाइनिंग स्टार आफ्ट इयर पुरसकार से भी सम्मानित किया गया। पकितनी महबबत दो, इस प्यार को क्या नाम दूँ, अरजुन जैसे टीवी शोज कर चुकी हैं। 2021 में सना खतरों के खिलाडी 11 में भी नजर आई थी और अब सना बिग बॉस OTT की विनर है तो ये तो ये रही सना मकबूल की जिंदगी से जुड़ी हुई कुछ बातें। ऐसी ही बॉलिवुड की लेटिस्ट खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना न भूले।